हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू एस्टाइविच क्रेजी गुरु, फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम लोग DRDO से जो जॉब नोटिपिकेसर निकला है जो की इस्टिनो ग्राफर के लिए है, एड्मिनिस्ट्रेटिव एसिस्टेंट के लिए है, इस्टोर एन सेकर्टी एसि पहले नाइन तक हो चुका है नहीं देखें तो यह वीडियो देखने के बाद आप देख सकते हैं, तो चलिए, यह तो हो गया कि अपना यह क्लास कि स्वेस्ट पर चल लाए तो देखिए, ट्वीटी इस कॉंसेट्ट पर यह क्या है, पहले हम लोग ठियोरी क्लास देखते ह उसके बाद टेश्रिज, थियोरी मतलब रूलस देखें जैसे नमर सिस्टम का रूलस देखें, उसके बाद क्या है कि अभी तो टेश्रिज ही टेश्रिज चला है लेकिन जल्द ही थियोरी कलास भी आ जाएगा, जैसे डस हो गया, जिनरल एवेरेनेस में तो काफी जादा हो गया है वहाँ पर 25 टेस्टरीज हो चुका है उसके बार क्या है कि इंगलिस में भी लगभपन रहा हो चुका है तो सेम मतलब एक्वाल करके टेस्टरीज जैसे अपना डिया डियो सेप्टम 10 में एने में 75 कोश्चन 75 मार्क्स के पुछे जाएंगे कहां कहां से रहेंगे एप् उसके बार हमें एक अवस्चक सुचना आप लोगों को दे दे कि यह चारो सब्जेक्ट का अगर एक्जाम पर्टन प्यादारी डिया डियो सेप्टम 10 एने के एक्जाम पर्टन पर निवस प्यादारी अगर बुक लेना चाहते है तो अपना एक स्टड़ी विट करेजी पहुंचाना बुक तो अभी संभव है नहीं क्योंकि एक्जाम आप जल्द ही ले लेगा जैसे ही रिजेक्शन लिस्ट आएगा उसके बाद एक्जाम डेटा आजाएगा तो क्या है कि देश के कुन और अभी तक देखिए डिया डियो के तरफ से नहीं आया तो मैं कैसे बो देखिए चारो सब्जेक्ट एप्टीट्यूड डिजिनिंग जएंडरल अवेर्नेश और जीन्राल इंगली्ट चारो सब्जेक्ट का जो है मार्वे आपको सतर रुपया में लिए ये उपुक दिया जा रहा है आप सतर रुपया क्यों है देखिए बुक का प्राइस जी र तो फिर दुबारा पेमेंट करना ही यही 70 रुपया का पेमेंट स्क्रीन सॉट रखना है जितना बार दिलेट होगा उतना बार आपको भेज दिया जाएगा लेकिन आप लोगों को सवधानी बरतना है कि डिलेट नहीं होना चाहिए क्योंकि बार बार भार भीजने में कठीना स्टेट नैम और किस पोस्ट के लिए आपने अपलाई किया है वो हमें सेंड किजिएगा बुक आपको दस्मेंट में प्रोवाइड करा दिया जाएगा देखिए इस तरह का है न जे इतने सारे पोस्ट के लिए क्यवल जेटी ओ का सिलेवस लगा है बार बाकि जितना भी य आज का कोस्टन आपको देखने को मिल जाएगा टेंसल लेन की जरूरत नहीं है देखते हैं यादी चौ अंको की सबसे बड़ी से बड़ी संख्या में चार अंको की सबसे छोटी से छोटी संख्या गार्ण गटा दिया जा तो स्वस्थ क्या बचेगा तहीं बोलीगा सर इतना सिंपल कोस्टन आता है कि इतना सिंपल खीकोस्टन आता है इजी मोडरेट भी आता है आपको सबस्टो यहां सुल्ब करने अबी देखे थोड़ा कि इसके बाद क्या होगा कि हम मोडरेट में जाएंगे अंको की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होगा? 6 नाइन होगा, यानि कि ये क्या है? 6 अंको की बड़ी से बड़ी संख्या, 4 अंको की छोटी से छोटी संख्या, जिसमें क्या है? 4 मतलब 1 और उस पे 3 सुना, तोटल 4 होना चाहिए 1000 होगा, जो कि 4 अंको की सबसे छोटी से छो जितना जाय आंकों को लेंगा उससे एक कम हो जागा जागा तो इसमें से बोला है इसमें से बैर क्या बचेगा ये है नौव लाक 99,000,9999 है तो उसके बार क्या है कि इसमें से 1000 कि करना है जो कि चार अंकों की सबसे छोटी से चोटी संख्या एक ट्रीक है जब ऐसा रहा है न देखिए 1000 माइनस करेंगे यह 9 9 9 9 यह क्या हो जाएगा 9 में सुगन जाएगा 8 आजाएगा उसके बाद 99 यानि कि यहां पल देखिए जो चार अंको बोला है यह माइनस तो इसली कर सकते हैं मतलब यह क्या है कहा है वर्गाकार खेट के चार ओल टार लगाने में कितना ऐसी मीटर टार लगता है तो उस कि उस खेट में से 2mzer गहरी मिटी काटने पर उस मिटी का आय्तन क्या होगा या नि कि उस मिटी में 2 मिटर का गहरी अगर क्या है कि मालेजिए यह वरगाकार खेट है सौरी बनाना है600 भूजी आपस में प्रावर होना चाहिए यहां 80 मितर यानि किसका परिमाप यहां 86 मितर और उसके बाद क्या है उस खेत में खेत दो मितर गहरी मानने ही गहरी और मिटी काटने पर होगा क्या यह पुछा है सबसे पहले हमें क्या वर्ग का परिमाप देदिया कियो किनारे से थार पूरा लगाया जाएगा तो यह 80 मैटर होजएगा यू निकल लिया जो यहां लिखा है तो यहां से वर्ग मिटेर invalid इसका हो जाएगा मैं दूंब कर दिए-सका हो जाएगा इसका मिटी काथ उच्छाई, यहाँ पर लम्बाई और हो गुने चौराई अंडर से छेखराय गया निए इन्टू इन्टू होजाई तो यही आयतन पूछा है तो दू मिटर गहरि मिटे काटने पर हो गफाना यानि की। छित्र फल कितना होगा चार्षा मिटर और इसके अंदर यानिकी 2 मिटर अंदर से ये काटा गया है ये गहराई into हो जाएगा into 2 हो जाएगा तो यहीं ना इसका आय तन वॉलूम यहीं होगा ना ता 800 मिटर घन मिटर क्यों क्यों कि देखिये भजाइ स्क्वार यानिकी मीटर स्क्वार्ट तो चाहा है इंटू मीटर यानि कि यह उचाई भी होगा तो अमेशा ध्यान रखिएगा यहां पर देखके यहां पर तो घंड मिटर घंड मिटर दे दिया है लेकिन की फासा डेताइक जामिनर क्या कलता आठ सौ इसमें दू अपसन दे देता आठ सब्सक्राइब करने में कितना समय लगेगा यानि कि माली यह 40 किलोमेटर है न तो 20 किलोमेटर यह यहां यहां आधा दूरा या उसके बार कॉल आया तो यहां से यहां वह 40 किलोमेटर के स्पीड में चला तो यह टोटल टाइम कितना लगेगा यह पूछा है है टोटल टाइम कितना लगेगा देखिए सिम्पल हम लोग सिकेंड मेठर भी देखेंगे फॉसत बहले से के कि टने में लगा स्माय समई समय यानि की चालीजकॉल्टो किया होता है दुरीवऩटे चालीजकॉल तो क्या हो किलोमe2 क६ 10 जा जाएगा 20 जो किलोमिटर चाल कितना है 20 किलोमिटर पर यान् nett Olay याने कि एक घंटा लगा इसको पहला 20 किलोमिटर जाने में यहां तक आने में उसको ऐ 120 और और टाइम लागा उसके बार क्या किया क्यों डूग धूग फिर यहां से क्या कियागो, 40 km पर आवर से चला, तो यहां भी क्या हो जाएगा, यहां समय निकल जाएगा, समय जकल तो दूरी, दूरी आबटे में चल, यानि कि दूरी कितना है, सेस 20 km, क्योंकि 40 km ही चलना था, तो 20 km पर आवर के स्पिर से चला, तो सेस 20 km वो कितना, 20 km दूरी और चाल कितना, 40 से चला, यानि कि 1 बाइ 2 आवर, यानि कि आधा घंटा, 1 बाइ 2 आवर है न, 1 बाइ 2 घंटा इसमें चला, 20 km में, पहले 20 km में एक घंटा लगा, यानि कि पहला 20 km चलने में उसको जब 20 km पर आवर के फिर से चला था ता 1 आवर लगा आगला 20 km चलने में कितना लगा एक वटे 2 आवर यानि कि आदा घंटा लगा यानि टोटल कितना 40 km गो तै किया यानि कि डेर घंटा 1 ये रखे 1 और टोटल यानि कि कुल समय दोनों एड़ हो जाएगा ना तो 1 पर लस 1 वाइट हो यानि कि एक पुर्णा के एक वटे 2 डेर घंटा टोटल उसको समय लगा जो कि अप्सन कहां है D में है कहां है D में है D इसका सही उत्तर हो जाएगा सेम इस्तर अभी आप लोग देख सकते हैं यहां पर क्या किया है यह थोड़ा लोंग आउसर चालिज कॉल तो दूरी वटे समय दूरी वटे यानि दूरी तो एस है एस मानले जे कितना है एस 40 किलो मेटर उसको टोटल चलना है लेकिन अभी यहां चालिज क्यों नहीं लिखें बता रहें उसके बार कुल समय समय यानि कि पहला 20 किलो मेटर में समय कितना लगा समय इसको न लिख दिया एस इंटू गुने 20 शॉट फ़र में यहां पर लिख दिया ना समझे जैसे देखिया हाफ किलो मेटर चलने में उसको कितना 20 किलो मेटर चलने में इसको कितना 20 किलो मेटर पर और के स्पीस से चला यानि कि यहांपे क्या हो जाएगा चालिस बटे टू यहांपे लिख दिया है फिर अगला s यानी कि यह टोटल सब्सक्राइब चालीज किलोमेटर पर आवर के स्पीर से चल ला है एस बटे टू जोकी डिस्टेंस हो गया डिवाइडेड वाइड चाल यानि कि इसको हम लोग लिख सकते एस इन्टू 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 फोटी तो यह दोनों से एस कॉमन निकल जाएगा तो एस से एस कैंस समय क्या है यहां पर तो हम लोग चाल निकल लिखा यहां पर लिखा जो कि एक पूर्णा के वट्टे दो घंटा यानि कि इतना लगेगा सिकेंड मेथर सबसे अच्छा इस पर भी आप कर सकते हो चलिए अगला कोश्चन देखते हैं क्या है ए और बी मासिक आए है कितना पा अनुपाद 5 जह में है तक ना उनके मासिक व्या कितना आए क खर्च है कितना पांच पांच अनुपाद 6 के आनुपाद में यह और देखते हैं लेकिन उनका जो घंटेख ए 3 नुपाद 4 तो यादि प्रती मास करम्स 186 और 166 बचत करते हैं तो वी मासिक आए ग्याद करें क्योंकि हैं फिर भी देखते हैं देखिए मेठर वन टू से जाएगा तो तेन निकल जाएगा मेठर वन देखते हैं माना कि ए और बी की आया है करमसा फाइव एक्स और सिक्सेक्स हम लोग सुरू से इमानते आ रहे हैं जे अगर अनुपात हतेगा तो एक से मल्टिपल हो शाओ जाएगा और उसके बाद यह बोला है कि युए जो यह दोनों हाए प्रती मास करमस अथारा सो और सुलासव बचाते हैं मानली जे फाइव x कमा रहा है और फिरी एक्स वह कर रहा है ब्यकर रहा है तो क्या हो जाएगा वो टोटल कितना अथारेसो बचा लेता है ता फ पे देखिए 5x वो कमा रहा है और 3y वो क्या कर रहा है वे कर रहा है तो 5x-3y is equal to 800, 800 कहां से आएगा क्योंकि यहां पे देद यहां कि प्रती मास कराम से 800a और b है जो कितना 600 बचत करता है तो यह दोनों में से कमाई और खर्च दोनों अगर माइनस करेंगे तो जो बचत होग और equation 2 यह equation 1 और 2 को परतिया स्थापन विधी से x और y का मान हम लोग निकाल लेंगे यह calculation का पार्थ है आपको करना है टेंट कलास में आप बहुत पर रहे हैं अच्छा marks लाए हैं हम मतलब जानते हैं तो आपको क्या करना है यह calculation करना है ओके x और y का मान यहां से निकाल लि जेगा उसके बाद b का b का i क्या पुछा है b का i पुछा है यानि कि i यहां a और b का i यानि कि 6x हो जाएगा अगर वह पुछता फोर y हो जाता लेकिन 6x यानि कि x हम लोग 1200 है तो 6 into x is 6 into 1200 यानि कि 7200 हो जाएगा यानि कि बारा आदमी एक दिन का बोला है प्रती दिन नौ घंटे काम करके 2400 रुपय कमा रहते हैं और आथ आदमी जो आथ आदमी है आथ घंटे काम करके 7 दिन में कितने अरजित करेंगी यानि कि 12 आदमी एक दिन का बोला है प्रती दिन नौ घंटे काम करके 2400 रुपय कमा रहते हैं आथ आदमी आथ घंटे प्रती दिन काम करके उनका 7 दिन का क्या काम है यहां एक दिन का पूछा है यहां 7 दिन का पूछा है ऐसा कुश्चना स्पीन हम करना है सबसे पहले एक आदमी एक घंटे जो काम करता है एक दिन में वह ये होजागा, एक आदमी एक गंटे काम करके, बतलब एक दिन में ये करता है, तो आप क्या है? यहाँ पर देखें. नओ आदमी आठ गंटे में साथ दिन में कीतना काम करेगा? यह एक है न यह भी एक यहाँ पर multiply into one हो गया है अगर यहाँ दो रहता था into two हो जाता ओके तो यह 12 into nine ही क्या हो जाएगा यह आदमी है और यह घंटा है जो hour है इतना घंटा काम कलता है तो सेम यहाँ पर क्या हो जाएगा एक दिन का यह है तो साथ दिन का केतना हो जाएगा 7 into सबसे बेस्ट मेठर है मेठर जो मैन हो जाएगा उसके बाद वर्क हो जाएगा इतना रूपया कमाता है देखें कितना बारा आदमी बारा आदमी नौ घंटे काम करके ता बारा आदमी मैन वर्क हो गया टाइम कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा इंटू डे कितना वन डे हो जाएगा और कितना काम रूपया कितना कमाता है डिवाइडर वाज 2400 इतना कमा रहा है उसके बाद क्या ह यही पूछा है कि जो आगला है जो कितना है जो साथ नौ आदमी आठ घंटे काम करके साथ दिन में यानि कि यहाँ पर देखिए जो नौ आदमी है नौ आदमी मैंवर कितना नो हो जाएगा आठ घंटे तो यह टाइम हो जाएगा इंटू डे कितना है सेवें डे है और यह डिवाइडर वा एक्स पूछा है इसकल तो यह कितना है 12 इंटू 9 द्वार में से 25 परसेंट योगटा प्राप्ट नहीं कर सके यह माल लिजे कोई परिच्छा है तो कोई परिच्छा में 100 लोग बैठा जिसमें से 25 है जो कि यह योगटा प्राप्ट नहीं कर सके नहीं कर सके और योगटा प्राप्ट करने वाली कुल संख्या 450 है 25 परसेंट माल ले उमिद्वार की संख्या यानि कि टोटल उमिद्वार पूछा है तो समझ यह एकडम सिंपल यह कोश्चन है कोश्चन समझ गए ना एक परिच्छा है जिसमें 100% उपस्थिती है जिसमें से 25% है जो कि योगता पराप्ट नहीं कर सकते हैं 25% 25% लेकिन 75% है ना उसकी संख्य है जो योगता पराप्ट करते हैं वह 450 है और हमसे पूछा है टोटल 100% विद्यार स्टुडेंट कितना होगा यह पूछा है तो सिंपल जब इस तरह के कोश्चन आए ना तो हम लोग सिकेंड मेठर करेंगे 75% इसकल टू कितना 450 कोश्चन में दे दिया है तो 100% कितना हो सकते हैं कैसे निकाल सकते हैं चाहिए भी कर सकते हैं माना कि जो मेठर वन है माली जे 75% 450 है इसमें आप लोग 25% नहीं निकाल सकते हैं बिल्कुल निकाल सकते हैं 45% कितना है 450 यानिकी 75% है यानिकी 25% कितना हो जाएगा मातर 150 यानिकी 450 में 150 आएट करेंगे तो यह 600 हो जाएगा लेकिन सेकेंड मेठर जो माना परिछा में बैठने वालों की संख्या एक्स है माना की और योगता पराप्ट करने वाले कुल संख्या कितना है 450 है यानिकी एक्स है जो की टोटल स्टूडेंट बैठ रहे और जो योगता पराप्ट करने वाला यहां पे कोश्चन में दे दि है एक्स का 25 परसेंट है जो कि 25 परसेंट हाटाएंगे तो 25 बटे 100 यह लिखा है इसकल 450 यह हमें दे दिया है यहां से हम लोग की सिंपली मतलब कल्कुलेट करके एक्स का मान निकाल सकते हैं तो एक्स का मान निकालेंगे वही न टोटल एस्टुडेंट हो जाएगा जो कि हम पहले ही मान चुके थे कि एक्स में परिच्छा बैठने वालों की संख्या एक्स है यह ऐसे मतलब यह कोश्चन में दे दिया है टोटल एक्स है आएक्स में से 25 परसेंट अगर हम माइन एक्स का 25 परसेंट अगर हम माइनस कलते हैं यह 450 हो जाएगा जो कि एस्टुडेंट दे दिया है यह इतना स्टुडेंट है जो कि उत्र दिन हुए है परिच्छा में यह देखें यहां पे बोला गया है न जो मिद्वार कुल केवल संख्या जो करने वाली की संख्या 450 है यहां से इजली हम लोग एक्स कामान भी निकाल सकते यह आएसे भी सिंपल ट्रीक मतलब मेमोरी बेस पर हम लोग बना सकती है चलिए अगला कोश्चन देखते हैं क्या है देखे 47 47 क्या है एक रेल गाली 162 मीटर लंब एक प्लेट फर्म को 18 है तथा एक सअ मनलीजे कोई साइड से क्या 120 मीटर लंब अन्य प्लेट फर्म को मार पानर शीकेन बहं यानि रेल गाली का जो समान है दोनुका Fred सबसे पहले पहले की एक साथ मिटर है और एक प्लेट फर्म है यहां है 120 मिटर है और चाल है जो कॉस्टेंट से यह बढ़ रहे हैं इसको 162 मिटर वला इसको 18 सिकेंड में क्रॉस कर जाती है और 120 वाली को वो कितना मात्रव 15 सकेंट में ये रखिये, यहां पर मात्रव 15 सकेंट में क्रोस कर जाती है, लंबाई पूछा इसरी कोष्चन को याएगा, ऐसा कोष्चन आए ना, तो सबसे पहले मान लेंगे कि की र्येलत्य गारी यह साइराम का से जार्द्ध हो जाएगा ज़ो डर्यंदC यो में जो तूर्य गाहेद हो जाएगा य्यादि कि रोगार का डूर्य गोलत्य होता है तूर्य अभब अबस्वाच्टे में प्लेश्न से यह ह स्कूपतार है यहां से शन्रुण बड़ाबर हो जाएगा बड़ाबर दोनों क्यों होगा क्यों कि रेलगारी का चाल समान है दोनों प्लेट्फर्म को क्रोस करने में उसका चाल क्या है समान है इसलिए दोनों बड़ाबर हो जाएगा यहां से हम लोग सिंपल एक्स कामान दोनों इक्विएशन से निकाल सकते जो कि 90 मिटर आएगा जो कि रेलगारी का लंबाय हम पहले ही मान चुके थे तो रेलगारी का लंबाय कितना हो जाएगा 90 मिटर हो जाएगा आप लोग हई त्रिक पर प्रावा आपना यह क्या है जिएगा क् सेस्वेजर ही यह टरीक है लेकिन जैसे क्योंकि एफ़ निगाल है उत्त च्छल कि holiday ढाउर preferably संब्सक्रण हो जाएगा चाल यह कारण हा जो equal हो जाएगा क्योंकि चाल समान है दिछी अगला गोष्चन देखते हैं तो अगला question क्या है 48 किसी विद्याले में 40% विद्यार्थी footwall 50% विद्यार्थी cricket खेलते हैं 18% विद्यार्थी न तो footwall खेलते हैं तो कितने परते 60 विद्यार्थी है जो दोनों खेल खेलते हैं तब मान लिजिए ऐसा question आए न तो simple आपको क्या करना है जानते हैं पहले trick पे जाना है मान लिजिए 100% है 100% में से क्या है कि यहां पे हमें एक डम clear clear डिया है की 18% है जो कि न फुटवल खेलते हैं और क्या पूछा कितने पर तीसाद दोनों खेल खेलते हैं तो इसमें से 100 में से क्या करेंगे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि यह 18 है यह माइनस कर ले आइसे है जो कि कुछ नहीं खेलते हैं लेकिन ये 82% में से ये 82% है आइसे जो कि कुछ ना कुछ खेलते हैं हमें ये पूछा कि इन में से कौन सा आइसे है जो कि कौन सा आइसे कितने आइसे विद्यालते हैं जो कि दोनों खेल खेलते हैं और 82% में से 40% क्या है जो कि फुट व गया देखे यह दूसरा यह परसेंट 90 परसेंट दूसरा चीज का है और जो 82 है हंडेड में से अठारक यह टोटल अवरल है तो यहां पर हम लोगों क्या पुछा है कि दोनों खेलते हैं यह पुछा है तो दोनों खेलते हैं यानि की है टोटल यह 82 परसेंट है जो कि ओर आल डोनों खेलने वाले में हैं लेकिन हमको इस में से क्या है 52% में से 50 % जो केवल क्या खिलते हैं 50% है जो केवल केवल हैं और 40% चाथ otherwise 90% 90% हो गया 90% में से 82% अगर हम करेंगे क्यों किक क्षेंगे 82% स्टूडेंट है जो की जैसे 18% स्टूडेंट है जो कुछ दो नहीं खेलते हैं कि ना तो फुटवल खेलते हैं ना ही किर्केट खेलते हैं बाद बाक 82% है जो कोई कुछ कुछ क्या करते हैं यह क्लते है यह सच छकते हैं कि मान लिलों है अब यहां पर दिखेंगा अ क्लाने से सबसें पाले 18% ऐसे है जो कि कुछ नहीं खेलते हैं लेकिन हमको फूटबल्य को दोनों खेलते हैं दोनों खूलते हैं तो उसमें से क्या करेंगे फोटी माइनस एक सा प्लस एकस कर लेंगे क्योंकि आड़ हो रहा है दोनों में common है यह प्लस एक्स कर लेंगे आप प्लस उसके बार क्या 50-1 से यह 50-1 हो गया आप प्लस 18 18 प्लस के तरफ तरह 100 के बरावर होगा क्योंकि हमें यह total है overall है जो 100 के बरावर equal करना है न तो इस तरह हम लोग x का मान निकाल सकते हैं जो कि कितना 8% आएगा इस तरह भी ह एक लिए है कि बढल क्हांतों हैुए ऐसे यह नहीं बोला है कि इसके पास चार रुप learnt है दो रुपए को यह सब्सक्राइब एक दम गलत होगा कैसे गलत होगा तो वह हम लोग देखते हैं देखे जब ऐसा पर्तिसत बोले न यहां पर यह फर्मूला आएगा यह फर्मूला हम लोग थियोरी कलास में देखेंगे जब आर क्या रहे तो 100 इंटू आर आर क्या है 10 यानि कि 10 परसेंट यहां पर क्या बोला गया है 10 परसेंट अधीक है तो बीके उचाई एक उचाई से कितने पलतिसत काम है जरूरी नहीं जब रावर होना चाहिए 100 इंटु आर डिवाइडर फाई हन्रेड प्लस र हो जाएगा यह हो जाएगा एक हजार डिवाइडर वा एक उउदस यानि कि यह नम पूर्णांक एक वट्टे एक आरे इसका क्या हो जाएगा सही हो जाएगा मेठर से हम लोग ये कड़ सकते हैं कि म kıya 110 क्योंकि 10% ऐटीक है यहां पर देख़े उचाई 10% एपसेंट और conflicting होजाएगाल-200 है डोनों का जो गाइप हो कितना दस हो जाएगा अविस्ट परशंट यानि की जो आएका गैप जो डिम परफिagog यानि कि 110 में से 100 जाएगा तो गो 10 बचेगा डिवाइड वा 110 जो कि पहलु का का है मतलब 110 पहले वाला का होगा इंटू 100 करेंगे तो वह ही अपना एंसर हो जाएगा 9 पुर्णा एक वर्ट एक आरा परसेंट ओके चलिए अगला कोश्चन देखते हैं क्या है 50 50 नमर कोश्चन क्या है बारसिक रूप से संयोजी चक्रविल्धी व्याज की किसी दर में कोई 4 वर्स में 2 गुनी हो जाती है मालिजे कोई दर है जो की पी है तो पी है जो 4 वर्स में 2 पी हो जाता है कितना 2 पी हो जाता है और तो यह पूछ रहा है उसी दर से वह स्वयम को 8 गुनी कितने सम यही पी को अगर माल जे यह पी है इसको पुछा उसी दर को उसी दर से स्वयम को आठ गुनी करने में यानि कि इसको एट पी करने में कितना टाइम लग जाएगा यानि कि पी को चार वर्स लग जाता है कितना टू पी होने में यहां एट पी है यानि दू का क्यू हो जाएगा यानि कि तीन मलतबे यानि कि चार गुने तीन यानि कि बार वर्स लग जाएगा समझे की नहीं समझे कुछी जैसे देखिए पी को पूरा होने में चार वर्स लग जाता है कितन यानि की एट हो जाएगा ओके और कितना तीन यानि की चार वर्स चार वर्स और चार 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 कितना हो जाएगा बारा वर्स टोटर लग जाएगा कितना बारा जो की भी होगा इसका एंसर करेक्ट क्या होगा बी होगा देखिए पी को पुरा होने में टूपी होने में दो वर यानी कि कितना हो जाएगा कर चार वर्स बढ़ार, ऐसे भी कर सकते हैं क्योंकि देखें दुगणा होने में में लगता है दःटो इसको 8 बुना होने में दू का क्यू एट हो गया यानि कि यह क्यों आ गया फोड से चार इंटु थिरी यानि कि 12 वर्स यह हम लोग ट्रिक से भी कर सकते हैं भी हो जाएगा इसका सही उत्तर हो जाएगा तो चलिए आज का स्रीज का कोश्चन मतलब 10 कोश्चन कराते हैं एक डम इसी तरह मतलब जहमा जहम तरीके से कोश्चन आएगा जब तक इक जाम नहीं हो जाएगा तब तक आपको बस टेंशन नहीं लेना है इस नमर पर आपको पेमेंट करना है कितना सेवेंटी रूपीज मातल अभी देखिए हंड्रे रूपीज अब यह 30% डिसकाउंट चला है तब 70 रूपीज है उसके बार फिर इसको क्या कर दिया जाएगा फिर आप इसको आपको 100 रूपीज कर दिया जाएगा अगर नहीं लिया है तो ले सकते हैं और बूक है जो अपने पास इंगलेश मेडियम में भी है और हिंडी मेडियम में इ कैनल को सब्सक्राइब कर लेना है वीडियो का अपने दोस्तों के वीच भी सेयर करना है मिलते है नेक्स्ट वीडियो में जय हिन जय वारत